हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि लगातार तरह तरह कमेंट आ रहे रेलवे भर्तियों को लेकर के। कोई पूछ रहा है ग्रुप डी एग्जाम कब होगा, कोई पूछ रहा है कि N T P C B T two कब होगा, जिनका सी बी टी वन हो चुका है, और जिनका अभी सी बी टी वन ही नहीं हुआ वो पूछ रहे हैं फेज फोर कब होगा। तो मैं आज प्रयास किया हूँ कि मतलब कि तीनों बातें एक साथ कर लेते हैं। वैसे मैं कल ग्रुप डी एग्जाम डेट को लेकर के बता चुका हूँ, जो न्यूज़ में आया था, जो चेयरमैन जैसा बोला था, ठीक है। मैं तो पहले न्यूज़ पे विश्वास करता नहीं था, आप लोग जान रहे हैं, लेकिन अब करना पड़ रहा है क्योंकि अब सब कुछ उसी के भरोसे हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आज कोशिश करूंगा कि तीनों बातें एक साथ करूं। अगर मैं ग्रुप डी का बात करूं फ्रेंड्स, तो मैं कल बोला था, लेकिन वहां पे एक करेक्शन करना होगा। मैं कल बोल दिया था कि उसमें 1.89 करोड़ फॉर्म पड़े हुए हैं, ठीक है। तो कमेंट आने लगे 1.15 है, तो कमेंट ही सही था, मेरा बात वहाँ गलत था फ्रेंड्स, ठीक है। मेरे दिमाग में वो पुरानी भर्ती आ गई जो 2018 में हुई थी, वहाँ पे क्या था, बासठ हज़ार नौ सौ सात पोस्ट के लिए भर्ती आई थी, वहाँ पे फॉर्म पड़ गए थे 1.89 करोड़। और इस बार क्या है, पोस्ट अधिक है, फॉर्म कम है। ये मैं भूल गया था कल जल्दीबाजी में, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके लिए सॉरी, इसको आप लोग करेक्शन कर लेंगे जो सुने हैं मेरी तरफ से, ठीक है। बाकी लोग जो कमेंट कर रहे थे वो सही, इसको लेकर के परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और मैं बोल दिया था 1.89 करोड़ फॉर्म है तो 8 फेज़ में एग्जाम होगा और जुलाई तक चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, जब फॉर्म इतने कम है तो फिर 8 फेज़ में नहीं होगा और जुलाई तक भी नहीं जाएगा। और कुछ लोग बार बार CBT 2 को लेकर के कमेंट कर रहे थे कि CBT 2 कब होगा, तो इसको लेकर के भी मैं कुछ बातें बता रहा था जो थोड़ा सा उसमें चेंजेस होंगे, क्योंकि मैं यही सोच के बोल रहा था, जैसे एक्सपेक्टेड डेट आप लोग पूछ रहे थे मेरी तरफ से क्या एक्सपेक्टेड डेट हो सकता है, तो मैं बता रहा था कि ग्रुप डी जुलाई तक जाने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं बता ही दिया फॉर्म कम पड़े हैं, मेरे दिमाग में कुछ और चला था कल वीडियो बनाते वक्त, ठीक है। तो जिसका करेक्शन जरूरी था, इसलिए मैं सोचा उसको भी आज मैं मेंशन कर लेता हूँ। वैसे मैं ग्रुप डी के बारे में बता ही चुका हूँ। और बहुत से लोग अभी तक भी सोच रहे हैं ग्रुप डी अप्रैल से होगा, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि सी एच एस एल का एग्ज़ाम है। तो फ्रेंड्स मैं कई बार बता चुका हूँ, अभी आप देख रहे हैं जो एन टी पी सी का एग्ज़ाम चला, इसके साथ भी कई एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, ठीक है। आपको पूरे देश में कितने एग्जाम्स होते हैं, किस टाइप के, सभी जानकारी नहीं है, क्योंकि सभी के क्वालिफिकेशन अलग होते हैं, लेवल अलग होते हैं। अभी बैंकिंग एग्जाम्स डेली चल रहे हैं, अभी कल S B I P O mains हुआ है, आज R R B P O mains हुआ है, फिर भी क्या है एन टी पी सी एग्जाम चल रहा है डेली ना। तो आप लोग को सोचने की ज़रूरत नहीं है कि अदर एग्जाम हो रहे इसलिए एग्जाम नहीं हो पाएगा, ये सब बातें मन से निकाल दें। रेलवे बिल्कुल फॉर्म में आ चुका है, ऑलरेडी 2 साल लेट हो चुका है, मैं पहले भी बोला था, इसलिए सब कुछ इतना अचानक हो रहा है और आप लोग को विश्वास नहीं हो पा रहा है, ठीक है। जब एन टी पी सी अट्ठाईस दिसंबर से स्टार्ट हुआ तो किसी को विश्वास नहीं था, मुझे विश्वास नहीं था, लेकिन हो गया। तो ऐसे ही ग्रुप डी भी हो जाएगा और आप लोग इंतजार करते रह जाएंगे कि हाँ कोई ऑफिशियल नोटिस आने वाला है या कुछ होने वाला है। तो मैं फिर कहूँगा फ्रेंड्स, एग्जाम भले ही कभी भी हो, आप लोग प्रिपरेशन पे केवल फोकस करें, अदरवाइज आपको ही नुकसान होगा, जैसा कि एन टी पी सी में कुछ लोग को हो चुका है और कुछ लोग अपना कवर कर लिए क्योंकि कई फेज़ में एग्जाम हो रहा है, ठीक है। और मैक्सिमम लोग का तो अभी लेट में ही है, क्योंकि जिनका हुआ है वो मेरे कंटेंट बहुत कम थे, जिनका फर्स्ट फेज में एग्जाम हुआ है, ठीक है। मेरे व्यूअर सब्सक्राइबर्स बहुत कम थे, ये थोड़ा सा प्लस पॉइंट है, क्योंकि जो मेरे थे उनका किसी का मान लीजिए थर्ड फेज में होगा, ठीक है, किसी का सेकंड फेज में था, फर्स्ट में तो बहुत कम मिले थे, तो यहाँ से थोड़ी अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स, लेकिन ग्रुप डी को लेकर के भी कुछ लोग अब उल्टी कहानी बना रहे हैं। देखिए, मेरे से वहाँ से गलती तो मैंने अलर्ट हो गया, ठीक है, मैं बोला ऑफिशियल नोटिस आएगा तभी बात मानूंगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो यहाँ भी अब कुछ लोग अब मेरे जैसे उल्टा बोल रहे हैं, लोग कह रहे हैं कोई नोटिस नहीं है तो कैसे मैं मान लूँ। लेकिन फ्रेंड्स, जब चेयरमैन बोल रहा है, न्यूज़ में आ रहा है, तो अब बात मानना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा एनटीपीसी में हो चुका है। और मान लीजिए बाई चांस उस डेट पे एग्जाम नहीं होता है तो भी आपका प्रिपरेशन खराब नहीं जाएगा ना, आपको प्रिपरेशन करना है केवल। मैं तब भी प्रिपरेशन करने नहीं रोक रहा था, लेकिन कुछ लोग उस बात को गलत तरीके से ले लिए, तो उनकी प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैं बस ये बोला था अट्ठाईस में एग्जाम नहीं होगा, लेकिन हो गया। क्यों? क्योंकि नोटिस नहीं था, मैं नहीं बोल रहा था। क्योंकि क्या होता है, ये लोग नेताओं के दबाव में तो कुछ भी बोलते रहते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ। लेकिन जब वहाँ हो गया तो यहाँ भी होने के चांसेस हैं जरूर, ठीक है। अगर नहीं होता है तो उनका प्रॉब्लम है, और होता है तो भी उनका प्रॉब्लम। लेकिन हमें अपना काम क्या है, प्रिपरेशन करना। अगर ये मार्च बोले हैं तो मार्च में मान करके आपको प्रिपरेशन करना होगा, ठीक है। और अपने पास से कोई कुछ नहीं बोल रहा है, ठीक है। तो हम दिखाते हैं पहले न्यूज़ में ये क्या था, कल वाला ही न्यूज़ है, जो जो लोग नहीं देखे होंगे कल का video. RRB group D exam date, RRB group D परीक्षा मार्च में संभव, एक लाख से ज़्यादा पदों पर होगी भर्ती। अब इस पे कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि ये भर्ती आरआरबी नहीं आरआरसी करा रहा है, कि तुम फेक न्यूज़ ना फैलाओ, ये मत करो वो मत करो। फ्रेंड्स, ये एनडीटीवी का देख रहे हैं न्यूज़ है, ठीक है। और ये लोग आरआरबी आरआरसी में अभी तक कंफ्यूज है, जब जबकि मैं पहले एक बार कंफर्म कर चुका हूँ कि आरआरबी और आरआरसी में क्या डिफरेंस है। पिछले बार जो 2018 में भर्ती आई थी ग्रुप डी की, उसका नोटिफिकेशन जो है आरआरबी के थ्रू निकला था, और जो 2019 में नोटिफिकेशन आया है ये आरआरसी के थ्रू निकला है, ठीक है। लेकिन सेम प्रोसेस दोनों में एक ही रहने वाला है। पिछले बार भी क्या हुआ था, जो रिटन एग्जाम था वो आरआरबी कराया था, फिर पीईटी मेडिकल वगैरह आरआरसी कराया था, और ज्वाइनिंग लास्ट में आरआरबी ही दिया था, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ भी होने वाला है। आपका जो है नोटिफिकेशन भले ही आरआरसी निकाला है, लेकिन रिटन एग्जाम जो है आपका आरआरबी कराएगा, फिजिकल मेडिकल आरआरसी कराएगा, और ज्वाइनिंग लास्ट में आरआरबी ही देगा। अब आप सोचेंगे दोनों का डिफरेंस क्या, क्यों ऐसा होता है? तो फ्रेंड्स क्या है कि पहले क्या होता था, ग्रुप डी का एग्जाम केवल आरआरसी ही कराता था, तो वहाँ पर क्या होता था, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आते थे रेलवे को। प्रॉब्लम्स ये आते थे कि जब आरआरसी कराता है तो वो फ्री हो जाता है कि सभी जोन अपना अलग अलग डेट पे एग्जाम करा, अलग डेट पे फिजिकल कराएं, ठीक है। तो वहाँ से क्या होता है, पूरा आगे पीछे हो जाता है ज्वाइनिंग वगैरह, तो कैंडिडेट्स परेशान होते हैं। तो इस वजह से रेलवे ने पिछले बार से प्लानिंग किया कि क्यों ना रिटन एग्जाम एक साथ करा लें, बाकी भले ही फिजिकल मेडिकल आगे पीछे होते रहेंगे। तो फिजिकल मेडिकल आप देखे होंगे आगे पीछे हुए थे क्योंकि उन्होंने आरआरसी को दे रखा था, ठीक है। तो इसीलिए फ्रेंड्स आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। फिर ज्वाइनिंग की लिस्ट भी आरआरसी ही सेंड करती है, जब सेंड करेगी तभी आरआरबी ज्वाइनिंग के लिए बुलाएगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या हुआ है, अब दो दो वैकेंसी से आरआरबी के हाथ में आ गया, मतलब पिछली वैकेंसी आरआरबी कराया था रिटन एग्जाम, तो एक साथ सभी को हुआ था पूरा ऑल इंडिया, और इस बार भी रिटन एग्जाम आपका आरआरबी ही कराएगा, इसलिए ऑल इंडिया एग्जाम एक साथ होगा, जोन वाइज अलग अलग नहीं होगा। लेकिन जब पहले ऑफलाइन एग्जाम्स होते थे तो आपको मालूम होगा अलग अलग डेट पर एग्जाम होते थे, ठीक है, क्योंकि सारे आरआरसी अलग अलग थे, ठीक। तो यहाँ पे क्या है, कंबाइंड है, आपको इसमें सोचने की जरूरत नहीं। अब क्या होता है, एक ही सेंटर पे कई आरआरबी के कैंडिडेट्स मिल जाते हैं या फिर कई आरआरसी के कैंडिडेट्स मिल जाते हैं। तो आप लोग ये नहीं सोचना है कि आरआरबी क्या है आरआरसी क्या है, दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है। वैसे हेड जो होता है आरआरबी होता है, आरआरसी महज एक सेल होता है और आरआरबी एक बोर्ड होता है, ठीक। तो इसको लेकर के आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और आप देख सकते हैं एनडीपी एनटीपीसी कर रहे हैं, मतलब ये आपका एनडीटीवी का न्यूज़ है। अब इसको हम डिटेल में देखते हैं क्या लिखा हुआ है, फिर हम बात करते हैं कि एनटीपीसी फेज फोर कब हो सकता है और जो CBT 2 का वेट कर रहे हैं उनके बारे में मैं बताने वाला हूँ। लेकिन फ्रेंड्स ये पहले देख लेते हैं कि मान लीजिए 1.15 करोड़ फॉर्म है, जो मैंने 1.89 बोला था, ठीक है, वो मैं फिर से इसको सॉरी बोलता हूँ कि वो बोलते वक्त मेरे दिमाग में वही चल रहा था केवल पुरानी वैकेंसी वाला, ठीक है। तो 1.15 करोड़ है, तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं कितने फेज में एग्जाम हो सकता है। पहले फेज की हम बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत से लोग पूछते हैं कितने फेज में होगा, ये भी बहुत सारे सवाल आते हैं कमेंट बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, जब 1.15 करोड़ फॉर्म है तो उम्मीद किया जा सकता है कि चार फेज या पाँच फेज में हो सकता है, क्योंकि एनटीपीसी का मैं पहले ही बोल चुका हूं कि पाँच फेज में होगा, क्योंकि जिस हिसाब से वहाँ कराया जा रहा है, कभी तेईस लाख बुलाया जा रहा है, कभी पच्चीस लाख, कभी सत्ताईस लाख बुलाया जा रहा है। तो ग्रुप डी में चार के जगह पाँच फेज ही ज़्यादा चांस लग रहे हैं, क्योंकि क्या है, अप्रैल में जैसे एसएससी वगैरह एग्जाम है तो इनको सेंटर कम मिलेंगे। ऐसा नहीं उस दिन एग्जाम में नहीं कराएंगे, एग्जाम कराएंगे बट कम सेंटर रहेगा तो उस दिन कम कैंडिडेट्स को बुलाएंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से लग रहा है कि आपका पाँच फेज में एग्जाम होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि एसएससी का ग्रुप डी का एग्जाम नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आपका एग्जाम अपने टाइम पे होगा, अगर रेलवे भर्ती बोर्ड से बोला जा रहा है तो होगा, ठीक है। यहाँ कोई नोटिस नहीं देने वाला इस बार, आप फिर अलर्ट हो जाइए, मैं बार बार कहूँगा, क्योंकि एक बार गलती हो चुकी है, बार बार गलती नहीं करनी चाहिए, एक ही गलती नहीं दोहरानी चाहिए। आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, आपको अपने प्रिपरेशन पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि जब आरआरबी बोल रहा है, न्यूज़ के थ्रू बोल रहा है, कॉन्फ्रेंस थ्रू बोल रहा है, तो उसी बात को मानना पड़ेगा, जैसा कि हो चुका है पिछली बार, ठीक है। तो देख लेते हैं पूरा न्यूज़ क्या है यहाँ पे। खास बात है, आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा मार्च में आयोजित की जा सकती है। देखिए सकती है लिखा है, मैं भी कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो कहूँ आप लोग कहेंगे ये तो बोला था नहीं हुआ, तो ये मेरे हाथ में नहीं है फ्रेंड्स, आरआरबी के हाथ में, फिर कह रहा हूँ, ठीक है। मैं पहले भी बात बोलता आरआरबी के हाथ में होता है, लेकिन आप लोग कुछ थोड़ा सा निगेटिविटी ले लिए, कोई बात नहीं है, सभी लोग नहीं लिए, कुछ लोग तो समझदार है जो समझ सकते हैं मैं क्या बोला था क्या नहीं बोला था। फिर ग्रुप डी के तहत एक लाख से ज़्यादा पदों पर भर्ती होगी, ये सभी लोग जान रहे हैं। परीक्षा से चार दिन पहले एग्जाम का एडमिट कार्ड जारी होगा। अब देखिए New Delhi, RRB group D exam date, railway भर्ती बोर्ड अपने आन, रेलवे भर्ती बोर्ड आने वाले दिनों में group D RRB group D की परीक्षा की तारीखें जारी कर सकता है। ग्रुप डी परीक्षा के तहत एक लाख से ज़्यादा पदों पर भर्तियां की जाएंगी। रेलवे भर्ती बोर्ड, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने एनडीटीवी से बातचीत में कहा, रेलवे अभी परीक्षा कराने के लिए एजेंसी की नियुक्ति पर काम कर रहा है। एजेंसी की नियुक्ति अभी पूरी नहीं हो पाई है, लेकिन जल्द एजेंसी की नियुक्ति का काम पूरा कर लिया जाएगा। मैं पहले ही बताया था फ्रेंड्स, अभी एनटीपीसी वाला जो एग्जाम होता है उसका केवल एजेंसी का नियुक्ति हो पाया था और ग्रुप डी का नहीं हो पाया था। लेकिन ये सभी लोग जानते हैं, अभी जब ये सब कुछ नहीं, जब फॉर्म है तभी मैं बोल दिया था कि टीसीएस ही इकलौता एग्जाम करा सकता है रेलवे का, क्योंकि टीसीएस के अलावा कोई है नहीं अपने देश में जो इतना बड़ा एग्जाम करा पाए, इतने अधिक कैंडिडेट्स को झेल पाए। तो ग्रुप डी में भले अभी कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एग्जाम आपका टीसीएस ही कराएगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इसको लेकर के आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। लेकिन डेट आप यहाँ देख रहे हैं, कह रहा है कि मार्च में आयोजित की जा सकती है, यानी कि आप जान रहे हैं एनटीपीसी का एग्जाम लगभग पाँच फेज में होने वाला अभी तक के सिचुएशन के हिसाब से। आपका जो है अट्ठाईस दिसंबर से तेरह जनवरी फर्स्ट फेज हुआ था, सोलह जनवरी से आपको लेकर के तीस जनवरी तक सेकंड फेज, ठीक है, फिर इकतीस जनवरी से लेकर के बारह फरवरी से आपका थर्ड फेज चलने वाला है। तो अब कुछ लोग के दिमाग में है फ्रेंड्स कि फोर्थ फेज कब होगा, ठीक है, फोर्थ फेज वाले पूछ रहे हैं हमें इंटीमेशन कब मिलेगा। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं, जैसे कि ये बारह फरवरी को ख़त्म हो रहा है तो ये लोग क्या करेंगे, मैक्सिमम तेरह या चौदह फरवरी में स्टार्ट कर देंगे, अगर कोई हॉलीडे वगैरह नहीं है तो बीच में। वो वाला जो सोलह जनवरी से स्टार्ट हुआ था, मैं क्यों बोला था सोलह, जबकि मैक्सिमम लोग बोले थे कि चौदह जनवरी स्टार्ट होगा। मैं बताया था कि चौदह और पंद्रह खिचड़ी मनाया जाता है, तो कोई चांस नहीं है एग्जाम स्टार्ट होने का। मैंने लॉजिक दिया था आपको सामने, और वो बात सच भी साबित हुआ था कि एग्जाम सोलह से ही स्टार्ट हुआ था, और जबकि मैक्सिमम यूट्यूबर यूट्यूबर क्या बोले थे कि चौदह से स्टार्ट होगा, बट नहीं हुआ, सोलह से ही हुआ जो मैं बोल रहा था, ठीक है। तो मैं जो भी बोलता हूँ फ्रेंड्स प्रूफ के साथ, लॉजिक के साथ बोलता हूँ, ठीक। तो यहाँ भी क्या है, यहाँ मुझे नहीं एग्जैक्ट मालूम है कि तेरह या चौदह में कोई त्यौहार है या नहीं है। अगर तेरह या चौदह में कोई त्यौहार नहीं है तो आपका एग्जाम तेरह से ही स्टार्ट हो जाएगा, और इसका इंटीमेशन जो है आपको दो तारीख को ही देखने को मिल जाएगा, यानी दो तारीख को नोटिस आ जाएगा, तीन तारीख से आप अपना इंटीमेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मैं बात कर रहा हूँ जो वेट कर रहे हैं फेज़ फोर वाले, फेज़ फोर वालों का एग्जाम तेरह फर तेरह फरवरी से हो सकता है, और आपका नोटिस देखने को मिलेगा दो फरवरी को, और आपका जो एग्ज़ाम मतलब जो इंटीमेशन है डाउनलोड करने का वो आप तीन फरवरी से कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें फ्रेंड CBT 2 का, जिनका फेज़ वन या सी बी मतलब जिनका सी बी टी वन हो चुका है, तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, मैं बोला था कि जब एनटीपीसी का एग्ज़ाम इस हिसाब से जा रहा है कि मान लीजिए फरवरी में क्या करेंगे, चार फेज़ कंप्लीट करा देंगे, पाँचवा फेज़ पंद्रह मार्च तक बीस मार्च तक करा देंगे। तो जब ये फ्री हो जाएंगे उसके बाद तो क्या होगा, इसी बीच ये क्या करेंगे, आपको मालूम है ग्रुप डी का स्टार्ट करेंगे, और आंसर की भी इनको देना है। तो आंसर की ये लोग कब देंगे फ्रेंड्स, अगर ये लोग 20 मार्च तक एग्जाम कंप्लीट करते हैं तो आपको 15 अप्रैल तक आंसर की देखने को मिल जाएगा, ठीक है। 15 अप्रैल तक आंसर की मिलेगा और जून एंड होते होते आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और मैं बता दूं, रिजल्ट के बाद रेलवे कभी मेंस के लिए टाइम नहीं देता ज़्यादा, ठीक है, लगभग चौदह दिन के आसपास से टाइमिंग देता है अब तक जितना मेंस कराया था पिछले दो तीन साल में, तो चौदह दिन ही मान के चलिए। अगर ये लोग जून में रिजल्ट दे देते हैं तो आपका मेंस जो है CBT 2 है जुलाई में हो जाएगा। जो मैं अगस्त आप लोग कमेंट बॉक्स में बता रहा था, मैं क्यों बता रहा था, मुझे लगा कि ग्रुप डी का लेट होगा, बट ग्रुप डी में फॉर्म कम पड़े हैं तो जुलाई तक नहीं जाएगा। ग्रुप डी आपका जून में ही एंड हो जाएगा और इस हिसाब से जुलाई में आपका एनटीपीसी का CBT 2 हो जाएगा हर हाल में, ठीक है। क्योंकि जो रिजल्ट आएगा उसके चौदह दिन बाद ये लोग एग्जाम करा देंगे, चाहे किसी भी हाल में, उसके लिए टाइम नहीं मिलेगा। उसका लेवल थोड़ा टफ होता है, मैं शुरू से बोल रहा हूँ CBT 2 का, तो उसके लिए प्रिपरेशन आपको अभी से करना होगा। और जिनका group D NTPC CBT 2 दोनों है उनको कंबाइंड प्रिपरेशन करना होगा। कंबाइंड प्रिपरेशन करने का तरीका मैं बता चुका हूँ, अलग से वीडियो ला दूंगा स्ट्रेटजी के लिए कि अगर दोनों एग्जाम एक साथ हो रहे हैं तो आपको कैसे कैसे मैनेज करना है, क्या करना है, ताकि दोनों एग्जाम आपका आसानी से क्लियर हो सके, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी बस इतना ही अपडेट देना था। मेरा मेन मकसद ये था कि जो मैं कल बोला था 1.89 करोड़ फॉर्म पड़े उसका करेक्शन मैं जरूर कर दूं, ताकि ये ना रहे कि मैं कुछ गलत बता दिया हूँ फिर और फिर मन में गिल्टी रहे, ठीक है। तो इसका करेक्शन जरूरी था फ्रेंड्स, इसलिए मैंने ये वीडियो में ग्रुप डी भी इंक्लूड कर दिया है। बाकी मैंने बता दिया कि फेज़ फोर कब होगा, मतलब हो सकता है कब से, और फिर आपका CBT 2 कब से हो सकता है। तो अभी के लिए बस इतना है फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।